Good morning students. I am Rohit Kumar. Today I will teach you past indefinite tense. So listen carefully. जैसा कि बच्चों आप लोग जानते होंगे कि पिछले चार वीडियो हम पढ़ देख चुके हैं। चार वीडियो में हमने प्रेजेंट के चारों पार्ट पढ़ लिए हैं। आज जो वीडियो हम नए वीडियो लेकर आए हैं वो पास्ट इंडेफिनिट tense का लेकर आए हैं। जैसा कि बताते हैं कि किसी भी tense को बनाने के पहले सबसे पहले उसकी रिकॉग्नाइजेशन को जानना बहुत ही आवश्यक है। तो यहाँ पर इस tense की पहचान लिखी गई है कि इस tense की पहचान क्या होती है। तो सीधा टॉपिक में आते हैं और ध्यान देते हैं। बच्चों अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा करे या आपको अच्छा लगे वीडियो तो अपने दोस्तों को या अपने फ्रेंड में अधिक से अधिक वीडियो को शेयर किया करें और चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना ना भूलें। चलिए ध्यान दीजिएगा, पहचान देखते हैं इस टॉपिक में, इस टॉपिक की। तो ता था, ते थे, ती थी, या था, ए थी, या, या, आ, ई, बड़ी ई, ए आदि शब्द दिया होता है। ये इसकी क्या होती है? रिकॉग्नाइजेशन होती है। इसके बाद हम सीधा सिंपल सेंटेंस की बच्चों हेडिंग पड़ी है। सिंपल सेंटेंस का मतलब होता है साधारण वाक्य। सिंपल सेंटेंस का मतलब क्या होता है? साधारण वाक्य। इसके बाद इसका जो मैनर है, उसके जो बनाने का तरीका है वो हम ध्यान देंगे। तो इसका मैनर क्या है? सबसे पहले हम सब्जेक्ट का प्रयोग करते हैं, इसके बाद मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग करते हैं, इसके बाद हम ऑब्जेक्ट का प्रयोग करते हैं। चलिएगा सीधा सेंटेंस को बनाते हैं। एक सेंटेंस यहाँ पर लिखा है कि कल मैंने एक शेर देखा। अब यहाँ पर देखो देखा, बड़ा आ आ गया, इसका मतलब ये क्या है? पास्ट इंडेफिनिट tense का वाक्य है। इसका जो मेथड है, सिंपल सेंटेंस कैसे हमको पता चलता है कि यह सिंपल सेंटेंस है, तो बच्चों ध्यान दीजिएगा, जिस tense में नहीं शब्द नहीं आता, क्यों, कहाँ, कब, कैसे नहीं आता, वह हमारा क्या होता है? वह हमारा सिंपल सेंटेंस होता है। सिंपल सेंटेंस को बनाने का जो हमारा तरीका है यह ऊपर लिखा है, इसके अकॉर्डिंग हम बनाएंगे। यहाँ पर कल लिखा है, यह हमारा सब्जेक्ट नहीं है। ये क्या है? ये हमारा सब्जेक्ट नहीं है। हमारा कार्य कौन कर रहा है? मैंने एक शेर देखा। क्या? मैंने एक शेर देखा, जिसके द्वारा कार्य किया जाए वह हमारा सब्जेक्ट होता है। जैसे कल हो गया, आज हो गया, ये सब वर्ड आ जाएं तो इनको हम पहले भी सेट करते हैं, कर सकते हैं और बाद में भी सेट कर सकते हैं, इनको कोई दिक्कत नहीं। चलिए हम सेंटेंस को बनाते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट क्या है हमारा? आई। आई हमारा सब्जेक्ट हो गया।
इसके बाद हमको मेन वर्ब लगाना है। मेन वर्ब की कौन सी फॉर्म का प्रयोग करना है? मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग करना है। तो देखा, कहे मीन्स बच्चा देखना, तो सी में मतलब होता है देखना, और सी की सेकंड फॉर्म अगर लगाएंगे तो सी सा सीन, सीन थर्ड फॉर्म और सा हमारी सेकंड फॉर्म। तो आई सा आ लायन, सेंटेंस हमारा कंप्लीट। दूसरा सेंटेंस हमारा लिखा, मैं अपने पिताजी के साथ आगरा गया। मैं अपने पिताजी के साथ आगरा गया। इस सेंटेंस को भी बनाते हैं। सब्जेक्ट इसमें भी हमारा आई है। इसके बाद गया, मेन वर्ब में सीधा आते हैं। सब्जेक्ट हमारा हो गया, इसके बाद मेन वर्ब कहें मीन्स जाना, तो गो मीन्स जाना, तो गो वेंट, वेंट हमारी क्या सेकंड फॉर्म, तो I went to, I went to Agra, I went to Agra. किसके साथ गया? अपने पिताजी के साथ, तो विद my father. यह भी सेंटेंस हमारा कंप्लीट। इसके बाद एक बच्चों रूल लिखा है यहाँ पर, यहाँ पर रूल लिखा है। इस रूल में ध्यान दीजिएगा कि जब किसी वाक्य में, जब किसी वाक्य में अवश्य या तो दिया हो तो वहां पर सब्जेक्ट के बाद डिड का प्रयोग करते हैं तथा मेन वर्ब में फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं। देखने में तो हमको सेंटेंस बच्चा ये सिंपल लग रहा है ना, एक रूल इसी तरीके का, सेम रूल इसी तरीके का तो वाला हमने पढ़ा था प्रेजेंट इंडेफिनिट tense में कि अगर ये तो आ जाए तो वहां पर डू या डज का प्रयोग करके बनाते हैं, बल्कि सेंटेंस में यस या यस का प्रयोग करके नहीं बनाते हैं। सेम उसी तरीके का यह भी हमारा रूल है, सेम उसी तरीके का रूल हमारा यह भी है कि जब किसी वाक्य में तो या अवश्य दिया हो तो वहाँ सब्जेक्ट के बाद डिड का प्रयोग करते हैं तथा मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करते हैं। सेंटेंस को सीधा बनाते हैं और यह बहुत इंपॉर्टेंट रूल है, इसको फिर से ध्यान दीजिएगा। और जब भी आप वीडियो को देखें बच्चों, नोट और कॉपी और पेन आपका हाथ में होना चाहिए। वीडियो को पुश करके आप वीडियो को देखें और लिखते भी जाएं जो आपको लिखना है, नोट भी करते जाएं। या तो आप जब भी आपको यूट्यूब में देखना है तो सीधा यूट्यूब में चैनल का नाम डालिए और चैनल का नाम डाल के जो भी वीडियो आपको देखना है प्लेलिस्ट से निकाल कर देख लीजिएगा। चलिए ध्यान दीजिए, वह पढ़ता तो है। सबसे पहले सब्जेक्ट लगाएंगे। सब्जेक्ट हमारा क्या है? ही। ही, इसके बाद डिड।
इसकी जो हेल्पिंग वर्ब होती है पास्ट इंडेफिनिट की, केवल डिड ही होती है। चाहे तो सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर हो और चाहे तो सब्जेक्ट हमारा प्लूरल है, दोनों सब्जेक्ट के साथ बच्चा डिड का ही प्रयोग किया जाता है। इसके बाद he did read, main verb की हमारी फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करेंगे। सेंटेंस हमारा बन गया, वह दिल्ली गया, वह दिल्ली गया। सेंटेंस हमारा क्या है, वह दिल्ली गया। तो ही, अब जाना मेन वर्ब है, मेन वर्ब की हमको फर्स्ट लगाना, तो ही के बाद हम तुरंत डिड का प्रयोग करते, he did go to Delhi. Sentence हमारा ये भी कंप्लीट हो गया। इसके बाद हम आएंगे सीधा निगेटिव सेंटेंस में। निगेटिव सेंटेंस का मतलब क्या होता है बच्चों? निगेटिव सेंटेंस का मतलब होता है नकारात्मक वाक्य। जब किसी वाक्य में, जब किसी वाक्य में नहीं शब्द आ जाए, जब किसी वाक्य में नहीं शब्द आ जाए, वह हमारा निगेटिव सेंटेंस होता है। चलिए इसका method subject plus helping verb, helping verb did, if subject singular did then you, और subject plural then you use did, मतलब कि दोनों में ही आपको डिड का यूज करना है। नॉट हेल्पिंग वर्ब के बाद प्लस मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस हमें लगाना है ऑब्जेक्ट। चलिए, इस उसने मेरी सहायता नहीं की थी, उसने मेरी सहायता नहीं की थी, ये हमारा एग्जाम्पल दिया है। चलिए इसको बनाएंगे। तो सबसे पहले ही सब्जेक्ट उसने के लिए बच्चों हमेशा याद रखिएगा ही का प्रयोग करते हैं, ठीक है, ही। और इसके बाद निगेटिव है सेंटेंस हमारा, तो ही डिड नॉट, नॉट. अब यहाँ पर जब भी निगेटिव सेंटेंस हो जाएगा तो मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करेंगे, ना कि मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग होगा। तो यहाँ पर he did not help me, ये हमारा सेंटेंस कंप्लीट हो गया। इसके बाद रूल नंबर एक और रूल पढ़ा है, जब किसी वाक्य में कभी नहीं, एक शब्द है कभी नहीं, जब किसी वाक्य में कभी नहीं दिया हो तो सब्जेक्ट के बाद नेवर लगा देते हैं। सब्जेक्ट जो होगा उसके बाद नेवर लगा देते हैं तथा मेन वर्ब की इसमें सेकंड फॉर्म का प्रयोग करना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट रूल है, इस बहुत इंपॉर्टेंट रूल है। और मेन जो पॉइंट है इसका ये ध्यान देने वाला है कि मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग करते हैं, ना कि मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करते हैं। चलिएगा, इसका जो आगे एग्जाम्पल है, आगे एग्जाम्पल हम इसका देखते हैं, ध्यान दीजिएगा। इसका एग्जाम्पल हम नेक्स्ट, सॉरी एक मिनट, इसका एग्जाम्पल हम अभी दे रहे हैं। चलिए, ये इसका एग्जाम्पल आ गया आपके सामने।
वह कभी वह कभी नहीं स्कूल आया। हमारा एग्जाम्पल क्या है? वह कभी नहीं स्कूल आया। रूल हमारा क्या था? जब किसी वाक्य में नहीं शब्द दिया हो तो सब्जेक्ट के बाद नेवर लगा देते हैं। किसके बाद? सब्जेक्ट के बाद सीधा नेवर का प्रयोग करते हैं तथा मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म लगाएंगे। और जब मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म लगाएंगे तो बच्चा हमें डिड का प्रयोग, डिड का प्रयोग फिर नहीं करना होगा। सेंटेंस बनाएंगे तो ही, इसके बाद ही के बाद क्या लगा देंगे? सीधा सब्जेक्ट के बाद ही नेवर आया। कहे मीन्स आना, कम केम कम, तो इसकी होती है कम केम कम, तो इसकी नेवर और केम मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म टू स्कूल। ये हमारा सेंटेंस कंप्लीट हो गया। फिर से ध्यान दीजिएगा, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद नेवर, इसके बाद मेन वर्ब, मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म, इसके बाद ऑब्जेक्ट। ये हमारा सेंटेंस कंप्लीट हो गया। इसके बाद हम पढ़ेंगे इंट्रोगेटिव सेंटेंस। इंट्रोगेटिव सेंटेंस में बच्चों ध्यान देंगे, जो हमारा इंट्रोगेटिव सेंटेंस है उसका मेथड लिखा है। और इंट्रोगेटिव सेंटेंस होता क्या है? जब किसी वाक्य की शुरुआत क्या, क्यों, कहाँ, कब, कैसे से हो तो वह हमारा इंट्रोगेटिव सेंटेंस होता है। वह हमारा कौन सा सेंटेंस होता है? वह हमारा इंट्रोगेटिव सेंटेंस होता है। इंट्रोगेटिव सेंटेंस का मेथड लिखा है helping verb, helping verb did होती है, इसके बाद सब्जेक्ट लगाना है और सब्जेक्ट के बाद जो लगाना है हमको वो लगाना है मेन वर्ब की first form plus object plus question mark का चिन्ह। इसके बाद सीधा एक एग्जाम्पल लिखा है, क्या तुमने यह पत्र पढ़ा? क्या तुमने यह पत्र पढ़ा? सीधा हेल्पिंग वर्ब सबसे पहले लगाना है अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट। तो यहाँ पर हमको एक, सॉरी, यहाँ पर हमको डिड का ही यूज करना है, हमने यहाँ पर डिड का प्रयोग कर दिया। इसके बाद हमने सब्जेक्ट लगाया, सब्जेक्ट हमारा क्या है? यू है। इसके बाद मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करना है तो रीड का यूज कर दिया, डिड यू रीड यह पत्र, ऑब्जेक्ट हमारा बचा दिस लेटर और इसके बाद हमारा क्वेश्चन मार्क का चिन्ह। इसके बाद क्या राधा मंदिर गई? इसके बाद नेक्स्ट एग्जाम्पल हमारा क्या है? नेक्स्ट एग्जाम्पल है क्या राधा मंदिर गई। इसके बाद फिर हेल्पिंग वर्ब, हेल्पिंग वर्ब लगा दिया हमने यहाँ पर डिड। इसके बाद सब्जेक्ट हमारा क्या है? सब्जेक्ट हमारा राधा है, हमने यहाँ पर राधा लगा दिया। मेन वर्ब है, मेन वर्ब जाना तो कहीं मीन्स जाना तो गो मीन्स जाना, यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म ही रहेगी। तो did Radha go to temple, ये हमारा एग्जाम्पल ये भी बन गया और क्वेश्चन मार्क का चिन्ह लगा देंगे। कोई बच्चों इतने में दिक्कत, कोई भी दिक्कत हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। चैनल को अधिक से अधिक और वीडियो को सबसे पहले पूरा देखिएगा, इसके बाद चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। चलिए ध्यान दीजिएगा, नेक्स्ट हमारा रूल है, नेक्स्ट रूल नहीं सॉरी क्वेश्चन वर्ड में आएंगे। तो क्वेश्चन वर्ड में हम ध्यान देंगे, जब क्यों कहाँ कब कैसे बीच में आ जाए, जब क्यों कहाँ कब कैसे बीच में आ जाए, तो जो इसका मेथड होता है उसका मेथड थोड़ा सा डिफरेंट होता है। सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड, फिर हेल्पिंग वर्ब, फिर सब्जेक्ट, फिर मेन वर्ब की first form, plus object, plus question mark का चिन्ह। वह वहाँ क्यों गया, एग्जाम्पल है वह वहाँ क्यों गया, तो सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड, तो वाई, वाई, इसके बाद क्या लगाना है, हेल्पिंग वर्ब, हेल्पिंग वर्ब हमने डिड लगा दिया। इसके बाद सब्जेक्ट, सब्जेक्ट हमारा क्या है, ही, हमने ही लगा दिया। मेन वर्ब क्या मीन्स जाना, तो गो मीन्स जाना, तो गो लगा दिया। अब अगर वहाँ लगाना हो तो गो के बाद हम टू का प्रयोग नहीं करते हैं, तो सीधा लिख देंगे गो देयर और क्वेश्चन मार्क का चिन्ह। यह हमारा एग्जाम्पल कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट रूल देखते हैं। नेक्स्ट रूल है बच्चा, जब वाक्य में कौन, मेन रूल आपका एक ये है, जब कौन या किसने, जब वाक्य में कौन या किसने दिया हो तो सबसे पहले वहां पर हु का प्रयोग किया जाता है तथा मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग करते हैं। जो मेन वर्ब की हु तो लगाते हैं, लेकिन जो मेन बात समझने वाली है कि मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है, ना कि मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। चलिए हम इसको बनाएंगे। मेथड हमारा ये लिखा है, ये हमारा मैनर है, बनाने का नियम है। तो हु प्लस मेन वर्ब की second form plus object plus question mark का चिन्ह। इस एग्जाम्पल में ध्यान देंगे, तुम्हें कौन नहीं जानता था। देखो ये निगेटिव भी है, इसमें नहीं शब्द भी दिया है, इसके बाद कौन भी आ रहा है। तो ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले हमने हु का प्रयोग कर दिया, हु के बाद तुरंत हेल्पिंग वर्ब लगा दिया, हेल्पिंग वर्ब के तुरंत नॉट लगा दिया, मेन वर्ब की first form sorry second form लगाना है तो न्यू, तो हु डिड नॉट न्यू, इसके बाद बचा यू, क्वेश्चन मार्क का चिन्ह। सेंटेंस हमारा कंप्लीट हो गया और बच्चों हमारा ये टॉपिक भी समाप्त हो गया, पास्ट इंडेफिनिट टेंस। इसके बाद न्यू वीडियो लेकर आएंगे आपके लिए पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस। बच्चों हर वीडियो को ध्यान से देखिएगा और जितना भी हो सके दोस्तों को शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। आपको बेसिक से लेकर के एकेडमिक से लेकर के कंपटीशन तक की पूरी इंग्लिश इस चैनल में पढ़ाई जाएगी। आप एक भी वीडियो को मिस मत करिएगा। ओके।